यूनिट में भी ड्रॉ होता है, मगर तीन यूनिट हो जाएगा तो वो क्या कहलाएगा, डायगोनल scale कहलाएगा। ठीक है, पहला स्टेप में हम लोग जो फाइंड आउट करते हैं अगर आर एफ, मगर आर एफ तो हमको पता है क्या, वन इज टू फोर मतलब वन बाई फोर, यहाँ तक किसी को दिक्कत। अब दूसरा होता है, दूसरा हम लोग निकालते हैं L O S. L O S, L O S का मतलब होता है length of scale, length of scale, और इसका फॉर्मूला होता है R F into maximum length. ठीक है, मैक्सिमम लेंथ एल ओ एस बराबर होता है लेंथ ऑफ scale बराबर होता है R F into maximum length. ठीक है, अब देखो ना मैक्सिमम लेंथ लॉन्ग बोला है ना, long measure up to long enough, enough मतलब क्या, मैक्सिमम। ठीक है, मैक्सिमम, तो एनफ अप टू कितना, फाइव डेसीमीटर। ठीक है, तो फाइव डेसीमीटर है, तो यहाँ पे देखिए आर एफ दिया है कितना, वन बाई फोर, और ये क्या दिया, डेसीमीटर। यहाँ पे थोड़ा ध्यान देने वाली बात है। ठीक है, अगर ये पाँच डेसीमीटर है ना, आपके पास scale ही नहीं है डेसीमीटर वाला, है डेसीमीटर वाला scale नहीं है। जब भी प्लेन scale या डायगोनल scale ड्रॉ करेंगे ना, उस टाइम हम जो भी है यहाँ पे मीटर आएगा, डेसीमीटर आएगा, हेक्टामीटर आएगा, कुछ भी आएगा, उसको हमको सेंटीमीटर में चेंज करना होगा, क्योंकि आपके पास जो scale है वो किस में है, सेंटीमीटर है। मिनी ड्राफ्टर में भी क्या है, सेंटीमीटर है, तो हमको सेंटीमीटर इसको करना होगा। अब हमको ये बताइए कि एक डेसीमीटर बराबर डेसीमीटर और सेंटीमीटर में डीएम और सीएम में रिलेशन बताइए। डीएम और सीएम, डीएम मतलब डेसीमीटर और सीएम मतलब सेंटीमीटर, बताइए क्या होता है, किसी को पता है? डीएम बड़ा कि सीएम बड़ा? सीएम बड़ा ना, तो एक डीएम बराबर, याद कीजिए बचपन का पढ़ाई, ठीक है, याद कीजिए बचपन का पढ़ाई, क्या एक डीएम बराबर टेन सीएम होगा या सौ सीएम होगा?
पढ़ते रहिए, ठीक है। एक बटा चार इंटू पचास गुना दस क्या सी एम, एक डी एम बराबर टेन सी एम होता है, याद कर लीजिए। और याद होना चाहिए, जो साइन का वो है ना यूनिट कन्वेंशन, वो आपको याद रहेगा तभी आप scale का क्वेश्चन कर पाइएगा, ठीक है।
बड़ा सेंटीमीटर होता है कि डेसीमीटर?
क्या
बड़ा बड़ा।
सेंटीमीटर,
सेंटीमीटर बड़ा यहाँ पे डिवाइड होना चाहिए सर।
क्या
डिवाइड होना चाहिए टेन से।
टेन से डिवाइड होना चाहिए, पर पचास गुना चार कितना, पचास बटा चार सेंटीमीटर कितना आएगा इसका कैलकुलेशन, बारह पॉइंट फाइव किसमें, सेंटीमीटर में, ठीक है। मतलब क्या है कि सबसे पहले हम लोग आर एफ निकालेंगे, आर एफ अगर दिया है तो डायरेक्ट लिखेंगे, ठीक है। दूसरा बात क्या निकालेंगे, L O S, L O S मतलब लेंथ ऑफ scale और R F into maximum length, जो हमेशा क्वेश्चन में दिया रहेगा, maximum measure up to, maximum measure up to long enough में दिया रहेगा। ऐसा कुछ स्टेटमेंट हमेशा हर क्वेश्चन में दिया रहेगा, चाहे आप प्लेन scale ड्रॉ कीजिए या डायगोनल scale ड्रॉ कीजिए। तो लेंथ ऑफ scale निकाले one by five, one by four into maximum length measure कितना किया, पाँच डेसीमीटर, तो वन बटा फोर गुना फाइव डेसीमीटर, ठीक है, एक बटा चार गुना पाँच डेसीमीटर, और एक डेसीमीटर बराबर क्या होता है, टेन सेंटीमीटर होता है, और पचास डिवाइडेड बाई चार बारह पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। ये जो कैलकुलेशन है आपको सीट पे करना होगा, ठीक है। अगर आप इस कैलकुलेशन को सीट पे नहीं करते हैं, स्टेप वन स्टेप टू लिखते हैं नहीं लिखते हैं तो मैटर नहीं करता, मगर ये लेंथ ऑफ जो scale निकाले हैं ये बारह पॉइंट पाँच या आर एफ का कैलकुलेशन है वो सीट पे होना चाहिए। जैसे इतना कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद इसके नीचे हम scale को ड्रॉ करेंगे, ठीक है। अब कैसे करेंगे देखते हैं। क्या कुछ पूछना है, दिक्कत है तो बोलो, किसी को है दिक्कत पीछे से? नहीं है दिक्कत?
सर अगर मीटर और सेंटीमीटर में अगर मीटर बड़ा है तो एक मीटर बराबर अगर सेंटीमीटर और मीटर में अगर मीटर बड़ा है तो एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर।
सेंटीमीटर में मीटर, हाँ हाँ,
और अगर डेसीमीटर और सेंटीमीटर में सेंटीमीटर बराबर है तो एक सेंटीमीटर बराबर न टेन डेसीमीटर।
सेंट क्या टेक डेसीमीटर बड़ा है ना, सेंटीमीटर कौन बोला, डेसीमीटर बड़ा है।
डेसीमीटर।
ये तो तुमको पता होना चाहिए, ठीक है। अब देखो हम लोग कंस्ट्रक्शन करते हैं। अब जो है सुनो, अब कंस्ट्रक्शन करेंगे कैसे वो देखते हैं। जो हमारा एल ओ एस आया, एल ओ एस कितना आया, 12.5 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले हम लोग मिनी ड्राफ्टर के मदद से 12.5 सेंटीमीटर का लाइन लेंगे, हॉरिजेंटल। कौन सा हॉरिजेंटल लाइन ड्रॉ करेंगे, 12 पॉइंट कितना, 5 का, ठीक है। ये जो हमारा लेंथ है, मेरा टेढ़ा हो जाए मगर आप लोग का टेढ़ा नहीं होना चाहिए, ठीक है। 12.5 सेंटीमीटर। देखो अब बार, अब क्या है कि देखना यहाँ पे बार बार यहाँ पे सेंटीमीटर और मिलीमीटर नहीं लिखना होता है। ड्राइंग में कहीं भी अगर हम डायमेंशन सिर्फ लिखेंगे उसका यूनिट नहीं लिखेंगे, क्योंकि जब सीट के नीचे टाइटल ब्लॉक बनाते हैं, ठीक है, वहाँ पे हम लोग लिख देते हैं क्या, all dimension are in M M, ठीक है। मगर आपको ये पता होना चाहिए कि आपके फाइनल एग्जाम में टाइटल ब्लॉक बनाने की कोई भी आवश्यकता नहीं होती है, आपको टाइटल ब्लॉक नहीं बनाना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर आप अपना नाम, रोल नंबर, मोबाइल नंबर जितना व्यवस्था अगर आप सेट करके दीजिएगा तो टीचर को पता हो जाएगा ना कि आप कौन कॉलेज के हैं। आप लिख दीजिएगा कौन जीपी बाढ़ के हैं तो गड़बड़ हो जाएगा, इसीलिए वो आपको कोडिंग में चला जाएगा और आपको दिक्कत है। इसलिए टाइटल ब्लॉक फाइनल एग्जाम में नहीं बनाते हैं, मगर नीचे लिख देते हैं all dimension are in M M, ठीक है। अब देखिए 12.5 सेंटीमीटर का अगर हम लाइन ड्रॉ किए हैं तो थोड़ा सुंदर दिखने के लिए, ठीक है, ड्राइंग जितना ज़्यादा सुंदर दिखेगा उतना ज़्यादा नंबर आएगा। आप बहुत सही बनाए हैं, अगर आप सुंदर नहीं दिखा पाए नंबर कटेगा, ठीक है। इसका कोई रूल रेगुलेशन नहीं है। सुंदरता बढ़ाने के लिए जैसे आप scale जो आप लाते हैं वो ऐसा scale होता है कि नहीं, प्लेन scale, ठीक है, मगर इसका भी लिमिटेशन है कि इसका कितना लेना है, ठीक है। कभी-कभी जब चेक किया जाता है ना कॉपी तो इतना मोटा भी ले लेता, कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो इसका रेंज होता है या तो 0.5 मैक्सिमम 0.5 सेंटीमीटर या उससे भी कम 0.25 सेंटीमीटर, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। अगर ये ठीक है, इस तरह का ब्लॉक बनाएंगे, बोलो यहाँ तक किसी को दिक्कत? ठीक है, यानी ये ब्लॉक बन गया, रेक्टेंगल बना, ठीक है, ये 12.5 सेंटीमीटर का, और इसका कोई लेंथ दिखाएंगे नहीं, ये मने मने रहेगा कि ये 0.5 का है या 0.25 का है। अब देखिए, अब यहाँ से स्टार्ट हो गया। पहला स्टेप का किए, जितना डायमेंशन आया 12.5, तो 12.5 से प्लेन scale है। अगर प्लेन scale है तो रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे, नहीं तो फिर डायगोनल में अलग कॉन्सेप्ट होता, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा क्या है, मेजर अप टू क्या, पाँच, पाँच डेसीमीटर। यानी अब ये जो लाइन दिया है ना, ये जो रेक्टेंगल बनाए हैं, ये पूरा जो आपका scale तैयार होना चाहिए वो ज़्यादा से ज़्यादा कितना मेजर करेगा, पाँच डेसीमीटर, उससे ज़्यादा इसका औकात नहीं, ठीक है। पाँच डेसीमीटर के बाद अगर छः कह दे तो इससे हाथ खड़ा कर देगा कि नहीं, हमसे मेजर नहीं हो पाएगा। जितना बोलेगा मैक्सिमम उसी को डिवाइड करते हैं उतना पार्ट में। यानी अगर हम मान ले, अगर ये रेक्टेंगल ए है और इसको क्या मान ले, बी है, दूसरे छोर को बी माने, तो ए और बी को कितने पार्ट में बांटना होगा, पांच पार्ट में। क्यों बांटना होगा, क्योंकि क्वेश्चन में बोला कि मैक्सिमम मेजर कितना, पाँच डेसीमीटर। ये भूल जाएंगे कि ये 12.5 सेंटीमीटर भी है। लेंथ ऑफ scale निकालने के बाद, उसके बाद ये ब्लॉक, ब्लॉक बनाने के बाद ये भूल जाएंगे कि 12.5 सेंटीमीटर कुछ था। अब हम क्वेश्चन पे आएंगे और देखेंगे कि लॉन्ग एनफ कितना मेजर करने के लिए बोला, पाँच सेंटीमीटर का, तो इसको हम लोग पाँच सेंटी, पाँच बराबर पार्ट में बांटेंगे, ठीक है। यहाँ पे कुछ लोग जो बहुत होशियार होते हैं वो क्या करेंगे, हालांकि यहाँ तो होशियारी चलेगा नहीं, यहाँ होशियारी आपका फेल हो जाएगा, क्योंकि 12.5 को 5 से डिवाइड कीजिएगा तो कुछ होल नंबर में नहीं आने वाला। मगर कलाकारी तब करता है कि अगर आ जाता है 15, मारता है डिवाइड 5 से 3 नंबर, और scale पे तीन तीन से मार के अपना काम सही कर लेता है, ठीक है। मगर यहाँ पे कलाकारी आपका नहीं चलेगा और वहाँ पे भी आपको कलाकारी नहीं दिखाना है ये वाला काम करके। अगर ऐसा कीजिएगा आपका नंबर कटेगा। क्लियर है? तो आपको बाई प्रोसेस, क्योंकि आप ड्राइंग करने जा रहे हैं तो आपका प्रोसेस दिखाएगा। अब आपको पता होना चाहिए कि किसी भी लाइन को इक्वल पार्ट में कैसे डिवाइड किया जाता है। बोर्ड पे देखिएगा, सबसे पहले जिसको डिवाइड करना होता है, चाहे इस ए पॉइंट से या बी पॉइंट से, हम एक एक्यूट एंगल बनाते हैं जो 90 से कम, ठीक है। एक्यूट एंगल मतलब हम इसको मिटा देते हैं, कोई दिक्कत?
ठीक है, अब देखिए अगर हमको एक्यूट बनाना है तो क्या हम एक्यूट सही बनाएं या गलती बनाएं? कौन वाला काम करे? इधर भी एक्यूटे है, है नहीं इधर वाला, और इधर भी हम एक्यूट बनाए हैं, कौन वाला लेंगे? बाहर वाला। इधर वाला एक्यूट लेके क्या करेंगे, बांटेंगे किसको? इधर वाला तो लेके करेंगे क्या, बटेगा ही नहीं ना, तो एक्यूट किधर से लेंगे? इधर से लेंगे। अब सुनिएगा, एक्यूट लेने के बाद हम लोग एक चाप लेते हैं, आर्क लेते हैं, ए को क्या मान के, सेंटर मान के। देखिएगा बोर्ड पे, ए को सेंटर मान के हम आर्क ले लेते हैं ऐसा, कंपास के मदद से। कंपास लेंगे, कंपास का जो लोहा वाला होता है उसको ए पे रखेंगे और पेंसिल को ऐसे घुमा लेंगे, कुछ भी मेजरमेंट का कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद फिर कंपा, उसी कंपास को एक छोरा यहाँ पे और एक यहाँ पे, ठीक ना, और उसको हम लोग ए को सेंटर माने काटेंगे बिना उसको हिलाए डुलाए, ठीक है ना। जो कंपास पे हम लोग ले लिए डायमेंशन, इसको आर्क को मेजर करके उसको बिना हिलाए डुलाए पांच इक्वल पार्ट में काटेंगे। एक, दो, हाथ देखिएगा, तीन, चार और पाँच, ठीक है। और वही अभी कांटा वाला का बात कर रहे थे, वही कांटा वाला का यहाँ काम है, यहाँ दोनों को सटा दीजिए, अब बार बार बिना हिलाए डुलाए क्या करिए, उसको काटते रहिए, ठीक है। अब देखिए अगर पांच कट गया, जितना इक्वल पार्ट में बांटना होता है उतना आर्क लेते हैं। यहाँ तक किसी को दिक्कत तो बोलिए, किसी को अगर दिक्कत नहीं तो फिर समझिएगा। अगर हम क्या है कि ये लास्ट वाला, जैसे मान लो इसको वन टू थ्री फोर और फाइव, लास्ट वाले को लास्ट वाले से मिला देते हैं, लास्ट वाले को लास्ट वाले से मिला देते हैं, यानी पांच को हम लोग बी से एज it is मिलाएंगे, ठीक है। मतलब ऐसे मिनी ड्राफ्टर को धरेंगे या scale से ऐसे मिला देंगे, ठीक है, ऐसे मिला दिए। अब मिलाने के बाद या तो रोलर scale से या फिर मिनी ड्राफ्टर के मदद से क्या करेंगे कि मिनी ड्राफ्टर को इस पे सेट करेंगे, इस लाइन पे क्या करेंगे, सेट करेंगे नॉब को खोल के, ठीक है। और इस लाइन पे सेट हो जाएगा तो उसको फिर क्या कर देंगे, कस देंगे। और इसको भूल, उसके बाद इसको आगे की ओर बढ़ाएंगे और जहां बढ़ाएंगे तो चार पे जाके रख देंगे, ठीक है। जैसे बढ़ाएंगे, रोलर scale है किसके पास, रोलर है scale, ठीक है, अब देखो ये पैरेलल लाइन ड्रॉ करने के लिए यूज होता है रोलर scale, ठीक है। अब देखो ऐसे है ना, ये ऐसे सेट करेंगे, ठीक है, और इसको यहाँ पे है मान लो ऐसे, अब ऐसे सेट हो गया ना, अब इसको ऐसे धीरे धीरे बढ़ाएंगे, ऐसे आया चार पे आ गया ना, इसको रोक देंगे और चार पे रोकने के बाद हम उसको लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। फिर उसी तरह से आगे बढ़ाएंगे, आगे बढ़ाएंगे और तीन पे जाएंगे, आगे फिर दो पे जाएंगे और फिर एक पे जाएंगे, ठीक है। और ऐसे अगर जाएंगे तो लाइन हमारा कुछ पैरेलल ऐसा दिखेगा, देखिएगा आप लोग, ठीक है। इस तरह का बोलिए, कोई दिक्कत दिख रहा है? ठीक है। पैरेलल लाइन ड्रॉ जब कर दिए, कुछ लड़का क्या करता है ना कि सुनो, कुछ लड़का करता है कि पैरेलल लाइन यहाँ तक ड्रॉ कर देता है, जो गलत है। पैरेलल लाइन यहाँ तक ड्रॉ नहीं होगा, पैरेलल लाइन सिर्फ और सिर्फ बॉटम वाले पार्ट तक ही रहेगा। उसके बाद सारे पॉइंट पे हम लोग क्या करेंगे, परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, यानी यहाँ से ये परपेंडिकुलर होगा, ये परपेंडिकुलर होगा, ये परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। थोड़ा छोटा बड़ा हो गया, ठीक है। मेरा अनइक्वल है, ठीक है, क्योंकि हम हैंड से कर रहे हैं, तो आपका जो आना चाहिए वो इक्वल आना चाहिए, ठीक ना। ठीक है, इस तरह का आपका जो है एक दो तीन चार और पाँच, ठीक है। अब यहाँ पे हमको नेमिंग करना है, ठीक है, क्या करना है, नेमिंग करना है। तो नेमिंग पहला ब्लॉक को छोड़ के, पहला ब्लॉक को छोड़ के हम लोग जीरो यहाँ से स्टार्ट करते हैं, जीरो एक दो तीन और चार, ठीक है। अब क्यों करते हैं, क्यों करते हैं जीरो एक छोड़ के क्यों किए, इस इसलिए किए कि देखो अगर यहाँ से स्टार्ट करेंगे ना, यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो ये पूरा का पूरा डेसीमीटर हो गया, और हमको मेजरमेंट करना है किसमें भी, सेंटीमीटर में, तो सेंटीमीटर का एक ब्लॉक बनाना पड़ेगा तभी ना बोलेगा। जैसे मान लीजिए अगर पाँच डेसीमीटर मापना है तो पाँच डेसीमीटर मैक्सिमम अगर मा-, मापना है तो चार डेसीमीटर तक रहेगा, और उसके बाद हो भी तो सकता है कि तीन, अ, तीन पॉइंट पाँच डेसीमीटर मापना हो, चार पॉइंट पाँच डेसीमीटर मापना हो, तो चार पॉइंट पाँच कैसे मांगे, मापेंगे, उसको भी तो डिवीजन करना पड़ेगा। अगर उसको डिवीजन करना पड़ेगा तो उसके लिए हम लोग पहला डिवीजन को रखते हैं। अगर पहला नहीं रख के अगर हम इसको रखेंगे या इसको रखेंगे तो मैक्सिमम पाँच तक नहीं मेजर कर पाएगा। आप लोग ये घर पे क्या करिएगा, रिसर्च कीजिएगा। नहीं बात समझ में आया। बात यह है कि अगर इसको ये, ये वाले ब्लॉक को पहले वाले को हम लोग सेकेंड यूनिट के लिए डिवीजन करते हैं। अगर कोई लड़का बोले कि नहीं हम नहीं, आप कहिएगा जो मान जाएंगे, नहीं हम इसको करेंगे, तो आप करिए, स्वतंत्र हैं आप करने के लिए, मगर जब इसको कीजिएगा ना तो पाँच डेसीमीटर मैक्सिमम आप मेजर नहीं कर पाइएगा। ठीक है, अब, अब जो हमारा काम हो गया कि ये पाँच डेसीमीटर हो गया, एक डेसीमीटर, दो डेसीमीटर, तीन डेसीमीटर, चार डेसीमीटर और पाँच डेसीमीटर। अब जो बात आती है कि सेंटीमीटर भी कह रहा है ना कि शो करना क्या है, सेंटीमीटर, तो एक डेसीमीटर बराबर कितना बताए अभी, दस सेंटीमीटर, यानी पहले वाले डिवीजन को कितना पार्ट में बांटना होगा, दस पार्ट में बांटना होगा। दस पार्ट में अगर बांटना होगा तो वही एक्यूट वाला कॉन्सेप्ट लगाना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। ठीक है, अब कोई लड़का हमसे पूछेगा कि सर नीचे भी तो बांट सकते थे, बांटिए कोई दिक्कत नहीं है, ऊपर भी बांट सकते हैं, ठीक है, बट क्या है कि नीचे भी बांटने में आपको समस्या इसलिए होगा क्योंकि ऑलरेडी एक डिवीजन कर चुके हैं। अभी बताया कि ड्राइंग गंदा मतलब नंबर गंदा नहीं, तो ये ऑलरेडी एक काम हो चुका है ना, तो इसी पे का है आगे जगह तो है ही है, तो ऊपर कर लेंगे, नीचे नहीं करेंगे। करने वाले करिएगा, अगर करिएगा तो उसमें भी scale आप जो, अ, पेंसिल यूज कीजिएगा, डिफर करिएगा तो काम बन जाएगा। ठीक है, अब देखिए ये एक्यूट लगाए हैं, इसको दस पार्ट में अगर बांटना है तो फिर इसको हम लोग एक्यूट लेंगे, तो इसको सेंटर मान के हम लोग क्या लेंगे, एक आर्क लेंगे। ये आर्क मान लो स्मॉल ए है और स्मॉल बी है, ये स्मॉल और स्मॉल बी को क्या कर लेंगे, मेजर कर लेंगे, और इसको कंपास के मदद से क्या करेंगे, काट लेंगे। कितना, टेन इक्वल पार्ट। तो मान लो एक दो बिना हिलाए डुलाए, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। ठीक है, पार हो जाने दो ना, दिक्कत क्या है, आपका पार नहीं होना चाहिए। ठीक है, मेरा पार चलेगा, आपका पार नहीं होना चाहिए। ड्राइंग के एग्जाम देने से पहले ये डिसाइड कर लेना चाहिए कि कौन क्वेश्चन बनाने में कितना स्पेस लगेगा, नहीं तो पता है क्या करता है, एकदम चढ़ा चढ़ा के बना देगा, अगला क्वेश्चन बनाएगा तो ओकरा पर चढ़ गया। ठीक है, अब वो चढ़ गया तो उतारने में जो समय लगेगा मतलब तुम फेल हो जाओगे।
ठीक है, इसीलिए जब भी आप क्वेश्चन बनाने जा रहे हैं तो ये आप माइंड में सेट कर, इसीलिए आपको ड्राइंग बनवाया जाता, ड्राइंग इसीलिए आपको क्लास में बनवाया जाता है ताकि आप एग्जाम में वो गलती ना करें और आपको पता हो जाना चाहिए कि आप कैसे, जैसे मान लिया जाए कोई लड़का माइंडसेट करके किया कि ऊपर करना है तो ऊपर उसको स्पेस चाहिए ना, और वो, अगर वो नीचे करना है तो उसको नीचे वाला स्पेस चाहिए, नहीं तो पता चलेगा कि अगर माइंड सेट नहीं है तो ऊपर कर रहा है, ऊपर कुछ और बनेले है, तो मामला गड़बड़ा जाएगा। इसीलिए आप जब बना रहे हैं तो आपको ये माइंड में होना चाहिए कि ये क्वेश्चन अगर जो बना रहे हैं तो उसके लिए स्पेस चाहिए कि नहीं चाहिए। अब जैसे मान लो गलती क्या करता है, अब मान लो यहाँ क्वेश्चन खत्म हुआ, अलग ही लाइन दे दिया ये वाला बॉक्स वाला, ठीक है, अभी लाइन दिया तो ऊपर वाला डिवीजन तो ऊपर जाएगा, वो वाले फिगर में चला जाएगा। अब क्या करेगा, फिर इसको मिटाएगा, गलती हो गया सर, गलती हो गया, फिर मिटाएगा और फिर उसको बनाएगा। तो इतना टाइम तो होता है, ग्राफिक्स में तीन घंटा मिलता है, बहुत समय है, मगर ड्राइंग में आपका समय का कमी होगा, ठीक है। एक आध दो क्वेश्चन अगर आइसोमेट्रिक से घुसा दिया तो दिक्कत है, इसीलिए आप वो गलती ना करें, ये ओवरलैपिंग वाला जो है वो गलती ना कीजिए, ठीक है। अब सुनिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, कैसे काटना है सबको पता है। अब क्या है, इसको एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। अभी बताए कि लास्ट वाले को लास्ट से मिला देना है, तो लास्ट वाले लास्ट को यहाँ से ये नहीं मिला देना है, ठीक है, इस बात को ध्यान देना है। बहुत लड़का यही करता है कि अच्छा बोला गया था ना लास्ट, तो लास्ट तो ही है, ही मिला देते लगातार, इधर भी कोन बनल है, इधर भी ट्रायंगल बन जाएगा, बराबर लगेगा, अच्छा है, नहीं तो गलती लग रहा है, ठीक है, ऐसा ही होता है। इसलिए इस सब चीज़ को ध्यान में रखना है। यानी ये लास्ट वाला इंटेंशन हमारा क्या है, इंटे-, इंटेंशन हमारा है ये वाला ब्लॉक को ना बांटना, तो लास्ट तो ये हुआ, तो ये वाला और ये वाला को क्या कर देंगे, मिला देंगे। और फिर जो है ये रोलर scale से या मिनी ड्राफ्टर के मदद से हम लोग इस पर सेट करेंगे और आगे एज it is क्या करेंगे, ऐसे बढ़ाएंगे, ठीक है। जैसे मान लो देखो यहाँ पे ऐसा है ना, मान लो ये इसका पैरेलल है, तो ऐसे ड्रॉ कर दिए, ऐसे ड्रॉ कर दिए, ठीक है। उसके बाद फिर आगे बढ़ाए, ऐसे चार पे चल गए, चार पे रुक गए, फिर इसके बाद इसको एज it is, फिर उसके बाद ठीक ना, इस तरह से हम लोग बढ़ाते हुए इसको क्या करेंगे। अब ये जो है ना, ये सब पैरेलल लाइन है, मगर अब जो लाइन ड्रॉ करेंगे ना, एक दो तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। ये जो लाइन आया क्या है, ये वर्टिकल लाइन है। ये हर एक डिवीजन रिप्रेजेंट कर रहा है एक सेंटीमीटर को, ठीक है। अब यहाँ से देखो ये, ये गिनती इधर गया ना, अब ये गिनती इधर जाएगा, यानी ये जीरो है तो ये एक होगा, दो, तीन, चार, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। यहाँ तक किसी को दिक्कत दिक्कत है? अब इसी क्वेश्चन में दिया रहता है, बाकी दूसरे बुक, <clears throat> बुक में आप जब पढ़िएगा तो लिखेगा कि सो डिस्टेंस, डिस्टेंस 3.5 डीएम, 3.5 डीएम। तो 3.5 डीएम है तो देखिए इधर से एक डीएम, दो डीएम, आई तीन डीएम। अगर इसको अगर हम नहीं अगर डिवाइड किए हुए रहते तो पचमा कहाँ जाएगा, इसका श्योरिटी था नहीं, मगर ये तीन डीएम तो इधर से ले लेंगे, ठीक है, और पाँच यहाँ है, ये कंफर्मेशन है कि पाँच यही होगा, नहीं तो पाँच इधर उधर कहीं भटकते रहता, कंफर्म नहीं होता। तो इसीलिए पाँच यहाँ से ऐसे उठाएँगे और इस दोनों के बीच की दूरी क्या लिख देंगे, 3.5 डेसीमीटर, ठीक है। उसके बाद अगर बोलेगा 2.5 या 3.8 या बोलेगा 5, तो 5 होगा तो 1 2 3 4, ये 4 टोटल हुआ, और ये इसका 5 लास्ट, मैक्सिमम 5 मेजर करने के लिए बोला था, जो बोला हुआ आ गया, मतलब हमारा स्केल क्या है, सही है। अब देखिए, अब थोड़ा सा ही समझ लीजिए कि अगर हम जो बोल रहे थे कि यहाँ पे, यहाँ पे अगर करते तो, तो मान लो 5 मेजर करना था, इसको डिवीजन कर ले तो कितना आया, 3 आता। 3 के बाद ये पलट के कैसे यहाँ पे चल जाइएगा, 3 तो लगातार है ना, जैसे सिस्टमेटिक जो है वो लगातार ही होना चाहिए ना। अगर आप सोच रहे हैं कि इसको सेंटीमीटर कर देते हैं, इसको डीएम में रहने देते हैं, तो आप सुनिए कि अगर इसको सेंटीमीटर में कीजिए तो या तो इधर से मेजर कीजिए, नहीं तो इधर से मेजर कीजिए। आ स्केल अगर बनाए हैं तो एक बार में अगर सेंटीमीटर मेजर करें तो लगातार ना होता है, और मिलीमीटर तो लगातार होता है। तो ये अगर यहाँ पे कर दिए तो ये मैक्सिमम 3, और उसके बाद ई वाला पूरा लीजिएगा तो 4, 5 तो मेजर नहीं कर पाया। 5 मेजर कब करेगा, जब इधर जाइएगा तो डीएम के साथ ही कलेक्ट कनेक्ट कैसे होगा, हो ही नहीं पाएगा। इसीलिए हम लोग जब भी इसका करते हैं, फर्स्ट ब्लॉक करते हैं, सेकंड ब्लॉक करेंगे भी, तो जो हमारा टारगेट होता है, जितना हमको अचीव करना होता है, मेजर करना होता है, वो नहीं हो पाता है। Thank you.